लोक मंच कारे करम सुनने बाले सब भेहन भाईयों को राम राम गुरु जी आज श्री राम चरिक मानस के ऊपर कोई राग निस होता हो और मैं उधर ले जा रहा हूँ जिस समय बजरंग बली पवन पत्र हनुमान सीता की खोज लगाते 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 लंका में प्रवेश कर गए और असोग बाटका में जहां सीता जी बैठी है वहाँ पहुँच गए हैं और बड़े दुखी मन से ख़गवान राम की जो बेचयनी है जो किस्थ है उसे माता सीता को बता रहे हैं और इसे नहीं सुनाता है शिरी राम ने भेजा माते तुम्हें खोजने आया बिना तुम्हारे रगुनंदन की पड़ी सोक में खाया बिना तुम्हारे शिरी राम को कुछ भी नहीं सुहाता दिरहब योग में कभी करणा में तंठ तलक भर जाता बिना तुम्हारे शिरी राम को कुछ भी नहीं सुहाता बिरहब योग में कभी करणा में कंठ तलक भर जाता लगता नहीं एकेले का मन रहता कस्ट समाया बिना तुम्हारे रघुनन्दन की पड़ी सोग में काया बिना तुम्हारे रघुनन्दन की पड़ी सोग में काया शिरी राम का सेवत माते पवन पुत्र हनुमान में करना तुम बिश्वाश में रामा करता सही बखान में शिरी राम का सेवत माते पवन पुत्र हनुमान में करना तुम बिश्वाश में रामा करता सही बखान में यह उठी शिरी राम की खास निशानी लाया बिना तुम्हारे रगुननदन की पड़ी सोख में काया बिना तुम्हारे रगुननदन की पड़ी सोख में काया ब्याद कुल है बभु श्री राम बेचैन बड़े हिमान में चेहरा रहे उदास फूल मुर जागय हो पबान में ब्याद कुल है ब्रभु श्री राम बेचैन बड़े हिमान में चेहरा रहे उदास फूल मुर जागय हो पबान में तरके हरन तुम्हा रामा रामन ने जुलम कमाया बिना तुम्हारे रगु नंदन की पड़ी सुक में काया बिना तुम्हारे रगु नंदन की पड़ी सुक में काया पेश चलेगी मेरी ना वर ना तुमको ले जाता हालत देख तुम्हारे दिल में कस्ट ही कस्ट समाता पेश चलेगी मेरी ना वर ना तुमको ले जाता हालत देख तुम्हारे दिल में माता कस्ट समाता शिरी राम की आज्या से रिशिपाल सुअब सर पाया बिना तुम्हारे रघुनंदन की पड़ी सोख में काया बिना तुम्हारे रघुनंदन की पड़ी सोख में काया बिना तुम्हारे रघुनंदन की पड़ी सोख में काया बिना तुम्हारे रघुनंदन की पड़ी सोख में काया